आइड मैचिस दिल्चस्प होते हैं एक बड़िया मैच देखने मिल सकता है आज विकेट सकत रखी गई है यकीन ज्यादा उचान मिलेगा आज गेंद बास को दोनों टीमों के कप्तार और मैच रेफरी मैदान में टॉस के साथ तयार है आज के मैच के लिए इन खिलाडियों को चुना गया है नई गेंद के साथ दोनों अमपायर पिछ की तरफ बढ़ते हुए चलिए इस पारी की शुरुवात करते हैं फिल्डर्स अपनी जंगार ले चुके हैं दो प्रतिबाशाली सलामी बल्लेबाज मैदान पर आ चुके हैं तेज गेंबास को आकरमन में लाया गया है पर उनर्स बाहस को स Anyways प्रफ फे जे साथ में छीर्ट हीज क्दाया करें दोप एक फिल्ड़़्वास को आपना को गए उनर्स मौश्स कार Ons I जिसका था इंतजार वो घड़ी आ गई इनिंग की पहली गेंद तारीफ के काबिल हैं ये गेंबाज पहली गेंद पर अपनी टीम को विकेट दिलाई बड़ी सफलता पूरी टीम उत्साहित होगी इस विकेट से बलेबाज अपने आप से निराश जरूर होंगे गेंबाज आज बड़िया फॉर्म में दिख रहा है कड़क टाइमिंग के से खेला हुआ शॉट गेंद को सीमा रेखा के बाहर पहुँचाया इन परिस्थितियों में एक धीमी गती की गेंद जरूर आजमाना चाहे का गेंबाज अच्छी गेंद और उसे जाने दिया बल्लेबाज ने धैर्यता और समझ के साथ अपनी इनिंग को आगे बढ़ाते हुए बल्लेबाज क्या ये कैच हो सकता है नहीं फील्डर ने कैच छोड़ा जीवंदान दिया बल्लेबाज को इसी वज़ा से गेंद की गती भाप नहीं पाए इस बेहतरीन शॉट बढ़िया ग्याप धून निकाला है बल्लेबाज ने चारन बल्लेबाज अपने इसी बेखौफ अंदास के लिए जाने जाते हैं वाववाव मुश्किल कैच को एक लाजवाब अंदास में लपका बड़ी सफलता पूरी ठीम उतसाहित होगी इस विकेट से मायूस होंगे बल्लेबाज अपने आप से पविलियन का लंबा रस्ता तै करना पड़ेगा बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बाज गैप में खेला और एक रंच चुरा लिया एक्ट्रा रंच कोई हिच की चाहट नहीं दिखाई बल्लेबाज उने इस ओवर्थ्रो के रंच भागने में ये गेंद बहुत ही उची गई है और दूर भी गई है गेंद सीधा स्टैंड में जाके हुई लैंड मिस फील्ड हो गई है शायद जल्बाजी में फील्डर ने गेंज से अपनी नज़र हटा ली बड़ी सफलता पूरी ठीम उत्साहित होगी इस विकिट से बल्लेबाज अपने आप से निराश जरूर होंगे शायद फील्डर गेंद की तरफ आवशकता से जादा तेश चले गए इसी वज़ा से गेंद की गती भाप नहीं पाए बढ़िया संपर्क और यह शांदार छे रन यह रहा हमाई फायर है अलविदा गेंद को मिलते हैं बाउंडरी के पार छे रन जल्दी से एक रन कंप्लीट किया इन दोनों ने लॉंग लेग पे फील्डर तैनाथ है शायद शॉर्ट बॉल का प्रियास होगा अच्छे अंदाज में पिक किया शॉर्ट को गेंद को पहुंचा दिया स्टैंड में पावर प्ले की समापती अब दो से अतरिक फील्डर तीज गच के बाहर फील्डिंग कर सकते हैं बढ़िया संपर और ये शांदाज छेगन दिल्चस्प होगा ये जानना कि अगली गेंद कहां डालने की कोशिश करेंगे गेंदाज बल्ले से गेंद का जबरदस संपर्क और इसे छे में किया तबदील काफी सटीक फील्ड प्लेस्मेंट रखी है कप्तान ने बड़िया कप्तानी बड़ा युंदा शॉट गेंगई हवाई यात्रा पे दर्शकों ने इस मैच में जान डाल दी है अपनी टीम का पूरी उर्जा के साथ सहयोग कर रहे हवा में दे मारा है खराब फीलिंग अब इस तर पे आपसे और सटीक थ्रो की उमीद होती है जबर्दाश शॉट अरे जितनी तारीफ करो बल्लेबास की उतनी ही कम है क्या खूब खेला है खूब सूर चेड़न अरे शॉट की खूब सूर्थी लबजों में बयान नहीं हो सकती बैट्समेन अत्यंत सावधानी बरत रहें लंबी पारी खेलने की आवश्वक्ता है खेल दिया है गैप में दूसरा रन चुराने की कोशिश कर रहे है साधारन फील्डिंग अब बल्लेबास को अगर आपने किसी प्रकार की चुनौती देनी है न तो स्थ्रो जो है वो सठीक रखना पड़ेगा आपको ये गैन पूरी तरह से मिस हुई बढ़िया गैन बाजी बल्लेबास जरूर पिछली गैन भुलाकर अगली गैन पे ध्यान लगाना चाहेंगे मिलेंगे छे रन पहले ही पड़ लिया था गैन को पहुचा दिया थारा मंदल में गैप में खेला और एक रन चुरा लिया खराब फिल्लिंग गैन बाज जरूर नाखुश होंगे फिल्डर से और पूरा फाइदा उठाया आप बल्लेबास ने एक्स्ट्रा रन पूरा किया बढ़िया संपर्क और ये शानदा च्छे रन और इसके साथ अर्च दक पूरा किया बल्लेबास ने बहुत अच्छे फ्लो में दिख रहे हैं आज ये अपनी पारी को एक बड़े शतक में तब्दील करने की सोचे का बल्लेबास गेन बास को कुछ अलग आजबाना चाहिए ये ला हवाई फायर है अलग विदा गेन को मिलते हैं बाउंडरी के पार छे रन ओहो क्या गेन डाली है लेकिन अमपायर ने नॉट आउट करार दिया जी नहीं ओन फील अमपायर के फैसले से लगता है संतुष्ट है ये रिदवan के गडा है खरता है ये लोगत Sorry का बता है गैप में खेला और एक रंच चुरा लिया रनो की गती अब बढ़ाना चाहेंगे बल्ले बास ये गेंज बहुत ही उची गई है और दूर भी गई है गेंज सीधा स्टैंड में जाके हुई लैंड एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी कमाल का शाट और यहां मिलेंगे पूरे छे रन बल्ले बास जरूर पिछली गेंज भुला कर अगली गेंज पे ध्यान लगाना चाहेंगे उम्दा गेंज बासी बल्ले बास को वो गेंज समझ ही नहीं आई गेंज बास वैसे तो अच्छी लाइन पे गेंज डाल रहे हैं क्या यह विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं कोशिश बढ़िया थी पर टाइमिंग सही नहीं साधारन फील्डिंग भागे शाली रहे बल्ले बास बल्ले का किनारा नहीं लगा गैप में खेला और एक रन चुरा लिया यह स्टम्स के करीब से गई है बहुत बढ़िया थ्रोथा फील्डर का काफी सटीक फील्ड प्लेस्मेंट रखी है कप्तान ने बढ़िया कप्तानी एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी बढ़िया साज़दारी दोनों बल्लेबाजों ने अच्छा साथ निभाया है एक दूसरे का हुआ है लेकिन गेंग को स्टैंड में पहुंचा दिया गैप में खेला और एक रन चुरा लिया बड़ी आत्रो स्टैंब्स के बेहत करीब थी ये गेंग नजदी की मामला हो सकता था एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी हवा में गेंग जल्दी से एक रन कंप्लीट किया इन दोनों ने बड़ी आपील ये काफी नजदी की मामला है अमपायर का फैसला निर्नायक होगा बड़ी सफलता पूरी ठीम उत्साहित होगी इस विकेट से बैट्समेंट बहुत ही मायूस डगाउट में वापिछ जाते हुए रन आउट मैच का रुख बदल देते हैं गुलच शॉट सेलेक्शन बाग इशाली रहे बले का किनारा नहीं लगा यकीनन बले बास को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेन बास गैप में खेला और एक रन चुरा लिया खराब थ्रो डायरेक्ट हिट की थी तलाश लेकिन स्टम्स से बहुत ज़्यादा दूर थी थ्रो एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिला रही वहवा बोल्ड कर दिया यहां पे चक्मा खा गए बल्लिबाज मायूस होंगे बल्लिबाज अपने आप से पविलियन का लंबा रस्ता तै करना पड़ेगा यह पारी की आखरी गेंद है देखते हैं इस पर क्या होता है ओहो बल्लिबाज दर्द में होंगे यहां पे खतनाग गेंद लगी है सीधा शरीर पे देखना दिल्चस्प होगा कि इस लक्ष्य का पीछा करना कितना चुनौती पून साबित होता है बैटिंग टीम के लिए दोनों सरामी बल्लिबाज मेदान में उतरते हुए गेंद बाजी आकरबन के लिए तेज गेंद बाज आएं हैं अपीका खाया झाल हो दोनोंगा खाया कितना युष सेचर्णा शरी आकरणा खाया नहीं कितना खाया कितना यूपा नहीं पून यूपगए अब राउंद विकेट से गेन बाजी करेंगे गेन बाज जितनी टाकत से मारा था इस शौट को इन्होंने निश्य तोर पे ये गेन सीधा बाहर ही जाएगी बल्लेबास पहली गेन खेलने के लिए पूरी तरह तयार है सुपर शाट किसी भी शेतरक शक के पास मौका नहीं इस गेन को रोकने का चार रन ओवर दो विकेट बॉल डालने का फैसला है गेन बास का गैप में खेला और एक रन चुरा लिया मैश में अगर पकड बनानी है तो फिल्डिंग टीम को रनों की गती पे अंकुष लगाना पड़ेगा लाजवाब शॉट क्या खूब खेला है चार रन मिलेंगे बल्लिबास को उम्डा टाइमिंग पूरे विश्वास के साथ खेला है ये शॉट शांदार चौका स्पिनर पे भरोसा जताया है कप्तान ने अब देखते हैं कितने असरदार साबित होते हैं ये इन परस्थितियों में अब राउंद विकेट से गेनबाज ही करेंगे गेनबाज बढ़िया शॉट चार रन ज़रूर मिलेंगे इस बल्लेबाज को तो विपक्षी प्रशंसक भी तालियों से सरा रहे हैं गैप में खेला और एक रन चुरा लिया इन परस्थितियों में एक धीमिकती की गेनज जरूर आजमाना चाहे का गेनबाज खुबसूरत शाट फिल्डर के पास कोई मौका नहीं इस गेनज को रोकने का जब ये बल्लेबाज अपने रंग में होते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल होता है तेज गेनबाज अटैक में आते हुए गैप में खेला और एक रंग चुरा लिया रनों की एहमियत को बहुत भली भाती समझता है ये बल्लेबाज वह अदभुद अदभुद गेनद को सीमा रेखा की तरफ पहुचा दिया बहतरीन चौका बहुत ही शानदार रनिंग बिड़ीन दो विकेट से दोनों बल्लेबाजों के बीच बहुत जल्दी गेनद को परक लिया गैप में खेला उम्दा स्ट्रोक चार रंड बल्लेबाज का फॉर्म काफी अच्छा लग रहा है आज तेज दौल लगाई और एक रन अपने खाते में चोड़ लिया स्लिप लगाई है कप्तान ने विकेट की तलाश में लग रहे हैं गैप में खेला और एक रन चुरा लिया तेज दौल लगाई और एक रन अपने खाते में चोड़ लिया स्पिन गेनबाजी को खेलने के लिए मानो बादशाहत हासिल है बल्लेबाज को आत्में विश्वास जरूर बढ़ेगा क्योंकि गेनबाज अपने पसंदीदा छोड़ से डाल रहें गेंगें सीधा फिल्डर के पास खेल बैठे ये शॉट स्पिन गेनबाज को वापिस लाया गया है गैप में खेला और एक रन चुरा लिया साधारन फिल्डिंग अब बल्लेबाज को अगर आपने किसी प्रकार की चिनौती देनी है न तो फ्रो जो है वो सठीक रखना पड़ेगा आपको खेल दिया है गैप में दूसरा रन चुराने की कोशिश कर रहे है ला जवाब साधेदारी दोनों बलेबाजों द्वारा अपनी टीम के लिए एक नहायती महत्वपून पारी खेली जा रही है बहुती शानदार रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स है दोनों बलेबाजों के बीच बहुती शानदार डाइव और ये कैच पर्फेक्ट कैच आफ दा मैच ये रहेगा बलेबाज निराज पविलियन की तरफ वापस लोटेंगे बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बाज एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खेलाड़ी शौट अच्छा खेला पर गैप ढूनने में आ सफल रहे बलेबाज जल्दी से एक रन कंप्लीट किया इन दोनोंने खराब थ्रो डायरेक्ट हिट की थी तलाश लेकिन स्टम्स से बहुत जादा दूर थी थ्रो वाइड थ्रो फिल्डिंग अस्तर और बेतर रखने की जरूरत है फिल्डर को ऐसे लूज थ्रो महेंगे पड़ सकते हैं तेज गेन बाज वापस अटैक में आते हुए आकरमक फिल्ड प्लेस्मेंट स्लिप्स लगाई है विकेट्स की तलाश में लग रहे हैं गेन बाज खराब फिल्डिंग अब इस तर पे आपसे और सटीक थ्रो की उम्मीद होती है अमपायर का हाथ उठा और ये हुआ नो बॉल का इशारा सब की निगाहें बल्लेबास पर क्या ये इस फ्री हिट का अच्छा इस्तमाल कर पाएंगे बल्लेबास बिल्कुल कंफरेबल नहीं दिखे इस गेम पर जल्दी से एक रन कंप्लीट किया इन दोनोंने कोशिश अच्छी थी लेकिन गैप नहीं ढून पाएंगे फिल्लर था वहां मौजूद दर्शकों ने इस मैच में जान डाल दिये अपनी टीम का पूरी उर्जा के साथ सहयोग कर रहे हैं तेज दौल लगाई और एक रन अपने खाते में चोड़ लिया रनों की एहमियत को बहुत भली भाती समझता है यह बले बास शानदार दाएंग क्या लपका है यह इनको बहुती अद्भुत के आच पकड़ा है फिल्डर ने बड़ी सफलता पूरी टीम उत्साहित होगी इस विकिट से बले बास अपने आप से निराश जरूर होंगे एक बड़े स्कोर तक पहुचने के लिए सिंगल और डबल बहुत बहुमूले होते हैं एक पल में गेंड बले पे और दूसरे पर गेंड सीधा स्टैंड में दमदार शक्का पहले रन के लिए तेज़ दौल लगाई है दूसरा रन निकालने की कोशिश साधार रन फिल्डिंग अब बले बास को अगर आपने किसी प्रकार की चुनौती देनी है न तो स्ट्रो जो है वो सठीक रखना पड़ेगा आपको ओहो हो इनका तो ये पसंदीदा शॉट है खुपसूरत चार रन तेज गिनबास वापिस अटैक में आते हुए जब ये बलेबास अपने रंग में होते हैं तो इनको रोगना बहुत मुश्किल होता है गैप में खेला और एक रन चुरा लिया एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खेलारी सूपर शाट किसी भी शेत्रक्षक के पास मौका नहीं इस गेन को रोकने का चार रन अब राउंड विकेट से गेन बाजी करेंगे गेन बाज जल्दी से एक रन कंप्लीट किया इन दोनों ने साधारन फील्डिंग अब बल्लेबास को अगर आपने किसी प्रकार की चुनौती देनी है न तो फ्रो जो है वो सठीक रखना पड़ेगा आपको तेज दौल लगाई और एक रन अपने खाते में चोड़ लिया ये स्टम्स के करीब से गई है बहुत बढ़िया थ्रो था फिल्डर का गैप में खेला और एक रन चुरा लिया रनों की एहमियत को बहुत भली भाती समझता है ये बल्लेबास बढ़िया शोट चार रन जरूर मिलेंगे एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी खराब फिल्लिंग अब इस तर पे आपसे और सटीक थ्रो की उमीद होती है बैट्समेन अत्यंत सावधानी बरत रहें लंबी पारी खेलने की आवश्चक्ता है तेज दौल लगाई और एक रन अपने खाते में चोड़ लिया साधार अन्फिल्लिंग अब बल्लेबास को अगर आपने किसी प्रकार की चुनौती देनी है न तो स्ट्रो जो है वो सटीक रखना पड़ेगा बल्लेबास और गेनबास दोनों के लिए ये विकेट अनुकूल लग रही है गैप में खेला और एक रन चुरा लिया दिल्चस्प होगा ये जानना कि अगली गेंद कहां डालने की कोशिश करेंगे गेंद बास एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खेलारी गेनबास की गलती है और ये नो बाल बड़े शॉट की आशा है इस फ्री हिट पर सभी को बड़िया टाइम आत्म विश्वाज जरूर बड़ेगा इस शॉट से चार रन अब राउंद विकेट से गेनबास ही करेंगे गेनबास कोशिश अच्छी थी लेकिन गैप नहीं ढून पाए फील्डर था वहां मौजूद कि अब राउंद वेकिन गाउंद बड़ेगा से लेकिन दॉब हुआ झाल का बाल मैँ उन फोड़ान पर चुब है आचार का लिए तूल नेकर ये तूल पूल दोड़ान पर चाल